जैसे जैसे दिन ढलता जाता है वैसे वैसे ही इसकी सुन्दरता और भी ज़्यादा बढ़ता रहता है यहां आपको बहुत ज़्यादा सांती महसूस होगा अगर आप अपना यहां समय बिताते हैं यहां सांती से बैठने और नाने की दोनों की सुभिता है तो हेलो आप लोगों का स्वागत है मेरे आज के ब्लॉग में आप देख रहे हैं मेरा चैनल पंकच फामिल्यो ब्लॉग आज हम और मेरी बहन दोनों आये हैं पटना का एनाइटी घाट घुमने एनाइटी घाट पे हम लोग सारे 4 बिजे पहुँचते हैं और भीर बहुत ही कम होती है लेकिन जैसे जैसे साम होता गया एनाइटी घाट का सुन्दरता बढ़ता गया और साथ ही लोगों की भीर भी बढ़ता गया साथ ही पेंटिंग भी बहुत ही अच्छा था